नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। रविवार के इस खास बातचीत में आपका स्वागत है। इंडिया की जो दो दिवसीय, इंडिया यानी अपोजिशन alliance की जो दो दिवसीय बैठक महाराष्ट्र में हुई, वहाँ से जिस तरीके से चीज़ें तय हुई कि कैसे भविष्य में आ, सियासत जो है भारत की उसको एक नया आकार दिया जाएगा, एक नई तस्वीर सियासत की किस तरीके से बनाई जाएगी और उसके लिए क्या-क्या चीज़ें तय होंगी, कैसे कैसे ये गठबंधन जो है वो काम करेगा, कैसे आगे बढ़ेगा, इन सारी चीज़ों की एक जो है शुरुआती तस्वीर बिल्कुल साफ-साफ लोगों के सामने आ गई। इस बैठक के बाद जब तमाम नेताओं ने अपना संबोधन दिया, जब मीडिया के, के सामने आए सारे नेता और जब इन्होंने अपना अपना वक्तव्य दिया, तो उन वक्तव्यों में काफ़ी सारी चीज़ें जो है बिल्कुल साफ हो गई कि जो चर्चा इस alliance को लेकर के शुरुआत से बनी हुई है, चाहे वो seat sharing की बात हो, चेहरे की बात हो या दूसरे जो अन्य मुद्दे हैं जिनको लेकर के लगातार बार-बार सवाल उठाए जा रहे थे, उन सारी चीज़ों पर कहीं ना कहीं स्थिति साफ हो गई, तस्वीर जो है साफ कर दी गई। इसमें जो चीज़ें तय हुई, जो इस बैठक का नतीजा निकला, इस बैठक से हासिल क्या हुआ अपोजिशन alliance को, तो इस बैठक से जो सबसे प्रमुख चीज़ सामने आई वो ये कि विपक्ष में सारे दल जो इंडिया गठबंधन के अंदर शामिल हैं, उन सारे दलों के जो नेता हैं वो नेता हर परिस्थिति में, हर स्थिति में जो है वो इंडिया के साथ बने रहने की बात कह रहे हैं। उनके लिए कोई भी नुकसान वो उस चीज़ के लिए उठाने को तैयार हैं कि किसी भी तरीके के नुकसान को उठा करके गठबंधन को मजबूत करना उनकी प्राथमिकता पर आ गया है। पहली प्राथमिकता के तौर पर वो सामने उन्होंने रखा अपनी बातचीत में। इस गठबंधन में, इस बैठक के बाद जो है गठबंधन को आगे बढ़ाने के लिए गठबंधन के कामकाजों को बांटते हुए उनके तमाम जो जिम्मेदारियां हैं चुनावी दृष्टिकोण से उनको बांटते हुए पांच कमेटियां बनाई गई, जिसमें स्ट्रेटजी के लिए एक कमेटी बनाई गई, कैंपेनिंग के लिए अलग कमेटी बनाई गई, वर्किंग ग्रुप फॉर मीडिया जो मीडिया में सामंजस्य बैठाने के लिए एक अलग कमेटी बनाई गई, और साथ ही साथ जो है वो आ, सोशल मीडिया के लिए एक अलग वर्किंग ग्रुप बनाया गया और जो है वो रिसर्च के लिए भी एक वर्किंग ग्रुप बनाया गया है। अब ये पांच जो कमेटियां हैं, इन कमेटियों की ये जिम्मेदारी होगी कि किस तरीके से alliance के कामकाज को, alliance की सियासत को मजबूत करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए, मीडिया के अंदर स्पष्टता रखने के लिए जो भी स्पेस alliance को मिलता हो उस स्पेस में किस तरीके से एकरूपता रखी जाए, बयान जो हो वो एक लाइन पे हो, एक लाइन पर बयान दिए जाएं, ये सारी चीज़ें क्लियर करने के लिए लगभग लगभग सारी चीज़ें ये पूरा स्पष्ट हो चुका है कि किस तरीके से गठबंधन आगे बढ़ेगा।
आज हम उससे आगे की बात करेंगे। हम दरअसल बात इस चीज़ की करेंगे कि किस तरीके से जो seat sharing के मुद्दे की बात हो रही थी, कैसे वो मुद्दा हल होगा, उसके लिए क्या फॉर्मूला निकला है और साथ ही साथ किन आंकड़ों पर आधारित वो फॉर्मूले हैं और उन आंकड़ों के हिसाब से देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के लिहाज से ये चुनाव किस तरीके से मुश्किल होने जा रहा है। हम इस तस्वीर को आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे आज। ये जो पांच कमेटियां बनी हैं वो कमेटियां अपना अपना काम करेंगी। कोई स्ट्रेटजी प्लान करेगा, कोई कैंपेन किस तरीके से करना है उसको प्लान करेगा, कोई मीडिया में अपनी बात रखने को प्लान करेगा, सोशल मीडिया जो सबसे मुख्य हथियार के तौर पर देखा जा रहा है उसके लिए एक तेज़ तर्रार लोगों की, तेज़ तर्रार नेताओं की जो है कमेटी तैयार की गई है। और उसके साथ साथ रिसर्च के लिए कि जो किस क्षेत्र में क्या चाहिए, कैसे चाहिए, जो ऐसा समझ में आ रहा है प्राथमिक तौर पर कि क्या क्षेत्रीय क्षेत्रवार जो है क्या मुद्दे रहने चाहिए जिन पर इंडिया बात करेगा या उन इंडिया उस उन मुद्दों के हिसाब से अपने जो भी जो उनका मैनिफेस्टो होगा उसको जारी करेगा कि भविष्य में भविष्य का खाका कैसे खींच पाएगा। इन सारी चीज़ों की जिम्मेदारी कहीं ना कहीं रिसर्च विंग पर होने वाली है। अब जो seat sharing को लेकर के लगातार बात हो रही थी कि seat sharing को के चलते जो है गठबंधन टूट जाएगा, सीटों पर मामला फंस जाएगा, सीटों पर एक बात नहीं बनेगी, सहमति नहीं बनेगी, ये सारी चीज़ें मीडिया में चलाई जा रही थी। बार बार नेताओं से सवाल पूछा जा रहा था कि भाई आ, seat sharing पर बताइए, seat sharing पर बोलिए, seat sharing पर बोलिए। बोला कल नेताओं ने, जब परसों जब alliance की बैठक हुई तो नेताओं ने इस पर बोला और सारे नेताओं ने बोला, सबने कहा कि seat sharing जो पहले से कहते आ रहे हैं नेता कि seat sharing कोई मुद्दा ही नहीं है। और सबसे ज़्यादा बेबाकी से इसमें लालू प्रसाद यादव और Arvind kejriwal जैसे लोगों ने बोला। केजरीवाल को लेकर के सबसे ज़्यादा सवाल उठाए जा रहे थे। बार बार ये कहा जा रहा था कि केजरीवाल और कांग्रेस की बनेगी ही नहीं, लेकिन केजरीवाल ने ये साफ कर दिया कि किस तरीके से वो गठबंधन को मजबूत करके उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे। लालू प्रसाद यादव ने यहाँ तक कह दिया कि चाहे जो भी नुकसान हो, नुकसान उठा करके भी अगर गठबंधन को मजबूत करने की बात होगी तो वो नुकसान उठाने के लिए तैयार है उनकी पार्टी और दूसरे अन्य जो दल हैं इंडिया गठबंधन के अंदर। अब हम बात करते हैं उन सीटों की जिसकी हम जो हम जो गणित की बात कर रहे थे कि किस तरीके से ये फॉर्मूला तय होगा। दरअसल ये पहले से ही, पहली बैठक से ही स्पष्ट हो गया था कि भविष्य में जब चुनाव में जाएंगे पार्टियां तो एक सीट पर एक उम्मीदवार उतारा जाएगा, यानी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के सामने विपक्ष का साझा उम्मीदवार, साझे विपक्ष का एक उम्मीदवार चुनाव मैदान में होगा, यानी वन इस टू वन, सीधा सीधा एक के साथ एक का मुकाबला होगा। इसमें भारतीय जनता पार्टी या या एनडीए बनाम इंडिया का मुकाबला जो है सीधा होगा, एक उम्मीदवार एक पार्टी।
दोनों के बीच में सीधा मुकाबला होगा। कहीं कहीं सीटों पर देखा जाएगा, चूंकि अभी बीआरएस साथ में नहीं है, जेडी जो जेडीएस साथ में नहीं है, बीजेडी साथ में नहीं है, तो ऐसे जो दल साथ में नहीं है अभी इंडिया के, वो अगर एनडीए के साथ भी नहीं जाते हैं तो फिर आने वाले समय में वो किस तरीके से एक चुनाव को प्रभावित करेंगे, वो एक अलग मामला। हालांकि उसका भी फॉर्मूला लगभग तय है। दरअसल तय ये हुआ है इसमें कि साल 2019 के लोकसभा चुनाव में जो आंकड़े थे उन आंकड़ों को आधार बना करके उम्मीदवार तय किए जाएंगे। इसके अलावा जिन सीटों पर तीसरा तीसरा कोई दल भी मौजूद है, जैसे मैंने कहा कि मान लीजिए बीजेडी अभी ना एनडीए के साथ है ना इंडिया के साथ है, वाईएसआर कांग्रेस ना इंडिया के साथ है ना एनडीए के साथ है, अब वो किसके साथ जा रहे हैं ये इस पर डिपेंड करता है। अगर वो नहीं जाते हैं और तीसरे उम्मीदवार के तौर पर उतरते हैं तो उस उम्मीदवार को प्राथमिकता मिलेगी जो उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी को नुकसान पहुंचाने में सक्षम होगा, जिस भी दल का हो। अब हम लौटते हैं एक बड़े आंकड़े पर। साल 2019 के चुनाव के परिणामों पर जब आप नजर डालेंगे तो आपको एक चौंकाने वाली तस्वीर सामने आएगी, एक चौंकाने वाला आंकड़ा दिखेगा, और वो आंकड़ा है 326 सीटों का। 326 वो सीटें जिसमें साल 2019 के लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन के अंदर शामिल दल दूसरे पोजीशन पर रहे थे, नंबर दो पर रहे थे। उन सीटों पर भले ही भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली हो जो है, पर उसमें दूसरे नंबर पर वो दल शामिल रहे, उन दलों का उम्मीदवार रहा जो आज इंडिया गठबंधन का हिस्सा हैं। जबकि साल 2019 के समीकरण जो है वो कई सारे अलग थे। कई ऐसे दल भी थे जो उस समय इंडिया के साथ, जो एनडीए के साथ थे, आज वो टूट-फूट और इन सब चीज़ों का सामना कर रहे हैं और उसमें से एक बड़ा हिस्सा, जो मुख्य हिस्सा है, वो इंडिया गठबंधन के अंदर बैठा हुआ है। ऐसे में अब आंकड़ा समझ लीजिए, जो 26 दल अब 28 हो गए हैं, जिनको जो 15 पटना में थे, फिर 26 बेंगलोर में हो गए और महाराष्ट्र में जाकर के 28 जो इंडिया के गठबंधन हो गए, उसमें से हम पहले वाले 26 की बात कर रहे हैं। जो 26 दल थे उनमें से 14 दल ऐसे थे जिनके 326 उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहे थे लोकसभा चुनाव 2019 में, जिसमें से कांग्रेस अकेले जो है 209 सीटें कवर करती है। 209 वो सीटें थीं जिसमें कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार नंबर दो पर रहा था, दूसरी पोजीशन पर रहा था। इसके अलावा समाजवादी पार्टी जो उत्तर प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण मानी जा रही है, अखिलेश यादव वाली पार्टी, उसके 31 ऐसे 31 उम्मीदवार उसके ऐसे थे जो नंबर दो पर रहे थे, दूसरे नंबर पर रहे थे। हालांकि उस समय मायावती के साथ गठबंधन भी था, वो भी एक फैक्टर हो सकता है। इसके अलावा तृणमूल कांग्रेस Mamta Banerjee की 19 सीटें ऐसी थीं जिसमें नंबर दो पर रहे थे वो। आरजेडी लालू प्रसाद यादव की पार्टी जो मजबूती से बात कह करके गए हैं, उसकी वो 19 सीटें उनके भी 19 उम्मीदवार ऐसे थे जिनके जो नंबर दो पर रहे थे। अब समीकरण अलग है, सत्ता में है इस समय वो, जेडीयू प्लस आरजेडी हैं अब बिहार में, तो परिस्थितियाँ आप सोच सकते हैं कि कितनी ज़्यादा बदली हुई हैं। इसके अलावा एनसीपी Sharad Pawar 15 ऐसे कैंडिडेट, 15 ऐसे उम्मीदवार जो दूसरे नंबर पर रहे थे, यानी दो सौ तिरानवे सीटों का ये आंकड़ा बैठता है। दो सौ तिरानवे जैसा एक बड़ा नंबर जो है वो साफ-साफ दिखता है, जिसमें ये दल जो है वो नंबर दो पर थे। इसके अलावा कुछ और सीटें हैं, जैसे आम आदमी पार्टी तीन सीटों पर थी, झारखंड मुक्ति मोर्चा दो, दो सीटों पर दूसरे नंबर पर रहा था, आरएलएसपी जो है वो लग, वो भी दो सीट, दो सीटों पर जो है दूसरे नंबर पर रही थी। इस तरीके से जो छोटे-छोटे दल इसमें शामिल हैं उन दलों का भी एक महत्वपूर्ण वोट बैंक था और कई जगहों पर वो दो नंबर पर रहे थे। यानी तीन सौ छब्बीस ये वो सीटें मैं आपको बता रहा हूं जिस पर इंडिया गठबंधन में शामिल दल दूसरे नंबर पर रहे थे। इसके साथ बड़ी चीज यह है समझने वाली कि तब ये सारे दल एक प्लेटफॉर्म पे नहीं थे और इन सारे दलों के पास कुछ ना कुछ वोट शेयरिंग थी, वोट परसेंटेज रहा होगा। जिस वोट परसेंटेज की बात की जा रही, वोट परसेंटेज अब इंडिया के साथ जुड़ चुका है। तो ऐसे में जब साझे विपक्ष का एक उम्मीदवार वहां पर होगा तो आप समझिए कि भारतीय जनता पार्टी के लिए सीट कितनी मुश्किल हो जाएगी। आसान नहीं होगी लड़ाई, किधर जाएगा परिणाम वो एक अलग बात हो सकती है, पर आसान नहीं होगी लड़ाई। लड़ाई आसान होने नहीं जा रही है जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी बार बार क्लेम कर रही है। चार सौ सीटों की बात कर रहे थे, फिर उसके बाद तीन सौ पच्चीस सीटों पर आ गए। तो ये सारी चीजें हैं लगातार जो है वो घटती चली जा रही हैं। देखना यह होगा कि चुनाव आते आते कितनी सीटों का दावा भारतीय जनता पार्टी के नेता करना शुरू कर देते हैं। तो ये एक जो समीकरण है वो बड़ी, एक ये जो है वो बड़ा बदलाव है, एक बड़ा हिसाब किताब है जो ये सामने सामने देखा जा रहा है कि किस तरीके से तीन सौ छब्बीस सीटें महत्वपूर्ण हो रही हैं। और जो परिणाम आए थे भाई, उसमें बावन सीट कांग्रेस के हाथ में पहले से थी, बाकी अन्य दलों की जो जीत थी वो हम पहले आपको कई एपिसोड्स में बता चुके हैं। अब इसके इसी हिसाब से वोट शेयरिंग पर भी अगर जब बात होगी तो भाई कांग्रेस अकेले लगभग बीस फीसदी वोट उनके पास थे ही। इसके अलावा जो प्रमुख जो दल हैं, जो TMC हैं, डीएमके हैं, जेडीयू हैं, इन सबको मिला लिया जाए तो वोट शेयरिंग भी भारतीय जनता पार्टी से काफ़ी आगे निकलती जाती है। राहुल गांधी ने मंच से साफ-साफ कहा कि इस मंच पर बैठे हुए जो लोग हैं ये साठ प्रतिशत आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो उस हिसाब से वोट प्रतिशत का अंदाजा लगा लीजिए कि किस तरीके से समीकरण बदल गए हैं तेजी से। इसके साथ-साथ और भी कई चीजें बदलती हैं, जैसे दक्षिण के राज्यों में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से साफ है। अगर दक्षिण के राज्यों की हम बात कर लें तो लगभग जो एक सौ उनतीस सीटें थी, जिसमें से उनतीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास थीं, अब उनमें से जो सबसे मुख्य राज्य उनका था कर्नाटक, वहां कांग्रेस सत्ता में है। और कांग्रेस सत्ता में है, कांग्रेस में बहुत मजबूती के साथ वहां पर कांग्रेस ने वापसी की है और आते ही बिल्कुल फायर मोड में, बिल्कुल जो है उसने चौवे छक्के लगाते हुए अपनी जो स्कीम, जो गारंटियां उन्होंने दी हुई थी, उनको एक एक करके लगातार वो जो है शुरू करते चले जा रहे हैं। सीधे सीधे जनता के उन मुद्दों को, जो उन मुद्दों को लेकर के वो चुनाव में गए थे, उस मुद्दे पर डायरेक्टली वो काम कर रहे हैं। तो उसका इफेक्ट निश्चित तौर पर कर्नाटक में दिखेगा, जहां पर 25 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास थी। तेलंगाना में बीआरएस भले ही अभी साथ में खड़ी ना हो, कांग्रेस और इनका बार बार भले ही विवाद हो, पर यह तय है कि केसीआर जो है भारतीय जनता पार्टी या एनडीए गठबंधन की तरफ नहीं जाएंगे। चार सीटें वहां भी हैं भारतीय जनता पार्टी के पास, ऐसे में वो सीटें भी आसान नहीं होंगी। अब दक्षिण का जो दरवाज़ा है वो ऑलमोस्ट भारतीय जनता पार्टी के लिए बंद हो चुका है। ऐसे ही जब हम मध्य भारत की बात कर लेंगे तो ये जो पूरा हिस्सा है उस बेल्ट में भारतीय जनता पार्टी साफ। अब मजबूत जो है इनका सबसे गढ़ वो है गुजरात, उसके बाद उत्तर प्रदेश। महाराष्ट्र में परिस्थितियां बहुत तेजी से बदली हैं। जिस तरीके से महाराष्ट्र में पहले शिवसेना के अंदर तोड़फोड़ की गई, फिर एनसीपी के अंदर टूट-फूट हुई, और ये सारी जो टूट-फूट हुई उससे कहीं ना कहीं जो मराठा एक हिसाब किताब जो बनता है वो पूरी तरीके से इस समय भारतीय जनता पार्टी के अगेंस्ट जाता हुआ दिख रहा है। और इसका डर जो है वो साफ साफ देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी बीएमसी का चुनाव नहीं करा पा रही है सत्ता में रहते हुए। सत्ता में रहते हुए एकनाथ शिंदे को शिवसेना से तोड़कर लाए जाने के बाद, मुख्यमंत्री बनाए जाने के बाद भी उसने एनसीपी को एनसीपी में तोड़फोड़ की और अजीत पवार को ला करके फिर से उप मुख्यमंत्री बनाया गया। तो ये जो परिस्थितियां हैं वो निश्चित तौर पर ये स्पष्ट कर देती हैं कि भारतीय जनता पार्टी किस कदर जो है वो इससे बेचैनी बढ़ी हुई है इंडिया के गठबंधन के आंकड़े देख करके। अब जो seat sharing का फॉर्मूला तय हुआ है, अगर उस हिसाब किताब में चीज़ें बैठ जाएं सामने तो एक के सामने एक का जब मुकाबला हो जाएगा तो ये 326 सीटें तो ऐसे ही फंसी हुई दिखाई दे रही हैं भारतीय जनता पार्टी की, जिन 326 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अगर जीती या कोई जीता पर दूसरे नंबर पर गठबंधन में शामिल दल रहे, इंडिया के अंदर शामिल दल रहे। तो ये जो 326 सीटों का आंकड़ा है ये बहुत महत्वपूर्ण आंकड़ा है। इन 326 सीटों के सहारे भारतीय जनता पार्टी की जो चुनावी अभियान जो है उसको शायद ब्रेक लगाने का काम इंडिया का गठबंधन कर पाए। हालांकि निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन है वो कमज़ोर नहीं है, लगातार इस पर इस, इन चीज़ों पर वो काम कर रहे हैं, लगातार वो तमाम तरीके से इनको काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे जब इंडिया की बैठक होती है तो वो एनडीए की बैठक बुला लेते हैं, एनडीए के इंडिया में 26 दलों की बात होती हो तो एनडीए में 38 दलों की गिनती वो करवा देते हैं। तो इस तरीके के जो कैंपेनिंग है, जो प्लानिंग है उनकी, वो कहीं ना कहीं और धीरे धीरे आक्रामक होती जाएगी इससे। और इन सबसे महत्वपूर्ण ये होगा कि आने वाले चुनाव के अंदर क्या मुद्दे लेकर इंडिया लोगों के बीच में जाएगा और भारतीय जनता पार्टी किन मुद्दों पर चुनाव लड़ती है। तो ये सारी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, पर ये जो 326 सीटों का आंकड़ा है ये भी खासा महत्वपूर्ण है और इंडिया गठबंधन के लिए एक मजबूत आधार तैयार कर रहा है ये जो आंकड़ा है। अब अगर इन आंकड़ों को मजबूत मजबूती देते हुए, इस पर काम करते हुए इंडिया गठबंधन इस पर जीत पाने में कामयाब हो जाता है तो निश्चित तौर पर साल 2024 के loksabha चुनाव की तस्वीर अलग होगी, जो उसके परिणाम होंगे वो बिल्कुल अलग आएंगे। तो अब देखना ये होगा कि चुनाव का परिणाम कैसे आता है, किधर जाता है, पर जो आंकड़े दिख रहे हैं उसमें फिलहाल इंडिया गठबंधन जो है अब काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है। धन्यवाद।